अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप वेब ब्राउजर में इस एड्रेस को एंटर करके मेरे चैनल तक पहुंच सकते हैं और सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके जो भी मैं लेटस वीडियो अप्लोड करता हूँ उसकी इन्फॉर्मिशन आप अपने मेल बॉक्स में इमेल से ले सकते हैं इसके इलावा जब आप वीडियो देख रहे होते हैं तो यहाँ पे भी सब्सक्राइब बटन है इसको क्लिक करके भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप मेरे साथ Twitter या Facebook से connect होना चाहते हैं और latest information चाहते हैं कि आपको सबसे पहले इसके बारे में पता लगे तो आप मे आप कोई भी वीडियो वाच कर सकते हैं तो इस शॉर्ट मैसेज के बाद चलिए वीडियो को continue करते हैं हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम जिगविंदर है चलिए इस सेशन में हम जानते हैं Exchange Server Requirements के बारे में हम Exchange Server Requirements को four major categories में divide कर सकते हैं जैसे कि hardware requirements, operating system requirements, active directory requirements and miscellaneous requirements स्टार्ट करते हैं with hardware requirements तो hardware requirements में सबसे पहली requirement जो है वो है मेरी processor की requirement Exchange Server installation के लिए जो processor मुझे चाहिए वो X64 architecture based processor होना चाहिए X64 architecture based processors आपको Intel और AMD दोनों में मिलते हैं RAM requirements अगर मैं केवल एक role एक single server के उपर deploy कर रहा हूँ तो minimum 4GB of RAM मुझे उस role के लिए चाहिए चाहे वो mailbox server role हो चाहे वो client access server role हो या कोई भी और role क्यों ना हो अगर एक server के उपर एक single server deployed है तो आपको minimum 4GB of RAM उस server के उपर चाहिए होगी अगर आप multiple roles को एक server के उपर deploy कर रहे हैं जैसे कि hub transport या client access और mailbox server roles को तो आपको उस server के उपर जो minimum RAM चाहिए होगी वो 10GB होनी चाहिए इसके लावा आपको कुछ और RAM requirements भी हैं जैसे कि आपको per mailbox के हिसाब से भी additionally 3 to 30 MB of RAM चाहिए होगी उस server के उपर जिस पे आप mailbox server role install कर रहे हैं या mailboxes को host कर रहे हैं RAM requirements के बाद चलिए देखते हैं hard disk requirements को तो hard disk requirements आज के scenario में ये कोई बहुत बड़ा issue नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा hard disk space हमें नहीं चाहिए होगी for the installation of exchange server लेकिन जो हम mailboxes को host कर रहे हैं और जो मेरे mailbox server के उपर save होंगी उसके लिए मुझे additional hard disk requirements रहेंगी तो जो exchange server installation की requirements हैं उनमें है 1.2 GB उस volume के उपर हमारे पर space होना चाहिए जिसके उपर हम exchange server 2010 installation perform कर रहे हैं इसके लावा 200 MB system volume पे होना चाहिए जिसके उपर हम इस server को host कर रहे हैं और 500 MB हमें transport servers के case में जैसे की s transport या hub transport server के लिए requirement रहेगी इस space को s transport और hub transport servers message queue database के लिए use करेंगे इन requirements के इलावा आपके पास उतना space होना चाहिए जितना space आप per mailbox अपने users को देना चाहते हैं माले जी आपके environment में 100 users हैं और आप हर एक को 10 GB का mailbox provide करना चाहते हैं तो आप उसको 10 into 100 multiply करके अपने disk space की requirement को calculate कर सकते हैं जिस volume के उपर आप exchange server को install कर रहे हैं या उसके data को save कर रहे हैं वो volume ntfs file system से formatted होना चाहिए तो इस session में इतना ही, thanks for listening